हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Champaran technical classes में। तो आज का वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जो इन बच्चों का Bcece le का एडमिशन जो आज रद्द हुआ है, उन लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है कि आप लोगों का कॉउंसलिंग जो है वो फिर से होगा। और कॉउंसलिंग जो है आप लोगों का क्यों रद्द हुआ है, सीट अलॉटमेंट क्यों रद्द हुआ है, इन सभी के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तथा आप लोगों का कॉउंसलिंग जो है वो कब से होगा, तो और रजिस्ट्रेशन आपको फिर से करना है या नहीं करना है, आपका seat matrix जो है वो क्यों रद्द हो गया है, फिर से क्यों आएगा seat matrix न्यू, और एडमिशन जो है आपका अब फिर से कब से होगा, इन सभी के बारे में वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको Bcece से रिलेटेड सही प्रकार का अपडेट मिल सके। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जानेंगे कि आप लोगों का कॉउंसलिंग जो है वो कब से कब तक होगा और रजिस्ट्रेशन आपको करना है या नहीं करना है, और seat matrix कब आएगा और एडमिशन जो है वो कब से होगा। जैसा कि आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पे देख रहे होंगे, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद के द्वारा ऑफिशियल नोटिस आया, निकल के आया है आठ नौ दो हज़ार बाईस को। इसमें क्या लिखा हुआ है इसके बारे में आज लोग चर्चा करते हैं। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद 2022 Bcece le 2022 degree course में परीक्षा फल के आधार पर पुनर्निर्धारित ऑनलाइन कॉउंसलिंग कार्यक्रम संबंधित आवश्यक सूचना, यानी कि आप लोगों का कॉउंसलिंग जो है वो फिर से होगा। तो रिवाइज seat matrix जो है वो आप लोगों को दस नौ दो हज़ार बाईस को पोस्ट किया जाएगा। तो आप लोगों का seat matrix जो है पहले वाला क्यों रिजेक्ट हुआ इसके बारे में आज हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो seat matrix जो आपका पहले आया था इसके पहले, तो उसमें वैसे बहुत सारे कॉलेजेस थे जिसमें सीएस की पढ़ाई नहीं होती है और उसमें सीएस इंक्लूड कर दिया गया था तथा उसमें सीटों की संख्या भी आपको दिखा दिया गया था। बहुत सारे कॉलेज ऐसे थे जिसमें इलेक्ट्रिकल की पढ़ाइयाँ नहीं होती है और उसमें इलेक्ट्रिकल ब्रांच अलॉट कर दिखा दिया गया था तथा उसमें सीटों की संख्या भी दिखा दिया गया था। इसके वजह से आप लोगों का seat matrix जो है वो रद्द कर दिया गया है। आप लोगों का न्यू seat matrix दस नौ दो हज़ार बाईस को होगा और आप लोगों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग जो है वो तेरह नौ दो हज़ार बाईस से होगा। तो इसका कारण ये है कि आप लोगों का रजिस्ट्रेशन जो है पहले से जो बच्चे कर चुके हैं वो रजिस्ट्रेशन इस बार नहीं करेंगे, वो Bcece के ऑफिशियल साइट पे जाएंगे और केवल अपना चॉइस फिल जो है वो चॉइस फिल ही करेंगे, उन लोगों को रजिस्ट्रेशन जो है वो नहीं करना है। तो आप लोग साइन इन कीजिएगा, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के, पासवर्ड डाल के साइन इन कीजिएगा। साइन इन करने के बाद आप अपना चॉइस फिल कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन आपको नहीं करना है। और वैसे बच्चे जो इस बार पहले वाले राउंड में रजिस्ट्रेशन अपना नहीं किए थे वो रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद चॉइस फिल करेंगे।
और लास्ट डेट आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का जो है अठारह नौ दो हज़ार बाईस को है। और फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट जो रिजल्ट है वो पब्लिश होगा पच्चीस नौ दो हज़ार बाईस को। तो आप लोगों का सीट अलॉटमेंट जो है वो क्यों रिजेक्ट किया गया है इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। सीट अलॉटमेंट जो है बहुत सारे बच्चों का ये था ना कि मतलब कितने कॉलेज में कॉलेजों में सीएस ब्रांच में पाँच सीट थे, पर वहाँ पे पंद्रह बच्चों को अलॉट कर दिया गया था सीएस ब्रांच। तो बताइए कहाँ से एडमिशन होगा। इसी वजह से आप लोगों का सीट अलॉटमेंट जो है रद्द कर दिया गया था। और एक कारण और था, ऑटो अपग्रेडेशन स्टेटस में बच्चे जो नो डालते थे उनका यस हो जाता था और जो यस डालते थे उनका नो हो जाता था। इन सभी कारणों के कारण, टेक्निकल इशू के कारण आप लोगों का सीट अलॉटमेंट जो है वो रद्द कर दिया गया है। तो आप लोगों का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो है वो अब पच्चीस नौ दो हज़ार बाईस को आएगा और आप लोगों का एडमिशन जो है वो छब्बीस तारीख से होगा फर्स्ट राउंड का। तो ये थे वीडियो में। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों में शेयर अवश्य करें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।